तुम जो आए ज़िंदगी में बात बन गई। इश्क सोना और चांदी रात बन गई। ख्वाहिशें मिलने की तुमसे रोज होती है नहीं। ना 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 ना, बात बन गई।
So friends welcome to extra time vlogs तो आज मैं आपके साथ एक नेचुरल कंडीशनर शेयर करूँगी। अभी मैंने हेयर में एक कंडीशनर conditioning करने के लिए एक हेयर पैक लगाया है। अब ये हेयर पैक में मैंने डाला क्या था, उसमें मैंने एक कंप्लीट एग डाला था, साथ में कुछ कैस्टर ऑयल डाला था और साथ ही साथ उसमें मैंने आमंड ऑयल भी डाला था। तो ये सब कुछ डाल के मैंने हेयर पैक बनाया था, उसको मैंने अपने बालों में अब लगा लिया है। इसको लगाए हुए मुझे कम से कम अब 45 मिनट्स हो चुके हैं, थोड़ा पाँच मिनट ज़्यादा ही हो गए होंगे 45 टू 50 मिनट्स मुझे अब हो चुके हैं इसको लगाए हुए। तो अभी मैं इसको वॉश करूँगी और देखूँगी कि कैसे रिजल्ट्स मुझे मिले हैं। तो अगर मुझे रिजल्ट्स अच्छे मिले तो मैं आपको ज़रूर सजेस्ट करूँगी ये हेयर पैक यूज़ करने के लिए for conditioning your hair and for treating your hair for the hair fall. तो इन सब के लिए I think ये अच्छा रहेगा because egg is always rich in proteins और proteins are very good for the hair क्योंकि हेयर बने ही प्रोटीन के साथ होते हैं। तो अभी मैं वॉश कर कर देखूँगी और रिज़ल्ट आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। खैर, तब तक आपको वेट करना पड़ेगा। और एक बात, एग अगर आप लगाते हैं बालों में तो मैं आपको बता दूँ it's gonna be stinking too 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 bad, बहुत बुरी स्मेल आती है उसमें से। तो I suggest you अगर आपको एग अपने बालों में लगाना है, क्योंकि लगाते टाइम वो ड्रिप तो करेगा ही करेगा, because उसकी कंसिस्टेंसी बहुत लिक्विड होती है तो वो ड्रिप करेगा ही करेगा। और अगर वो ड्रिप करेगा और यहाँ आपके घर में गिरेगा तो बहुत बुरी स्मेल पूरे घर में से आने लग जाएगी। सो I suggest you अगर आप अपने हेयर में एग लगा रहे हैं तो उसको आप या तो अपनी बालकनी या वरांडा में जाकर लगाइए और घर के अंदर कहीं मत लगाइए, not even in your bathroom, not even in in your bedroom कि आप वहाँ पर सामने शीशे के बैठ के लगा रहे हैं तो it's gonna be stinking too bad. तो ये एक सबसे बड़ा आपको ध्यान रखना है कि एग लगाते टाइम आपको घर के अंदर नहीं रहना, आपको बाहर किसी ओपन एरिया में जाके अपने बालों में एग लगाना है। आज मैंने एग लगाया, अपने बालकनी में खड़े होकर लगाया था। एक्चुअली मैं पहले एक बार मैं एग लगा चुकी हूँ, जब मैंने उसको अपने लिविंग एरिया के मिरर की तरफ देखकर मैंने उसमें लगाया था तो पूरे घर में बहुत गंदी स्मेल आने लगी थी। फिर मैंने बाथरूम में लगाया तो पूरा बाथरूम स्टिंग करने लग गया था। अब मैंने बालकनी में लगाया, so it's fine, it's okay, सब सही है।
कोई स्मेल नहीं है घर में और रिजल्ट्स तो आपके साथ मैं शेयर करूँगी ही। So just wait and I am pausing this video for a moment and and see you again with the results and don't forget to subscribe to my channel. Okay friends, तो चलो मिलते हैं रिजल्ट्स के साथ। एग ट्रीटमेंट के बाद मेरे हेयर्स के साथ किस तरह का इफेक्ट मुझे दिखा है, कोई चेंज अगर दिखा है तो कैसा दिखा है। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं। तो फ्रेंड्स अभी मैंने अपने हेयर वॉश कर लिए हैं और या अभी थोड़े गीले हैं और थोड़े सूखे हैं, मतलब अच्छी तरह से ड्राई नहीं हुए हैं, पर लेकिन मैं आपको दिखाना चाहती हूँ। इस टाइम मेरे बालों में मुझे बहुत ही प्यारा शाइन लग रहा है और ये बहुत ही स्मूथ लग रहे हैं। आ, हाथ लगाने पर भी बिल्कुल स्मूथ लग रहे हैं, जैसे सच में इनमें बहुत ही अच्छे से कोई ब्रांडेड कंडीशनर यूज़ किया गया हो। और इसके अलावा जो हेयर फॉल है उसमें भी मुझे बहुत कमी महसूस हुई है, क्योंकि मैं एग वाला कंडीशनर तीन चार बार पहले भी लगा चुकी हूँ। आज मैं उसका रिव्यू आपको दे रही हूँ। तो बहुत ही प्यारा कंडीशनर बनता है आपके बालों के लिए। आपके बालों में बहुत प्यारी शाइन ऐड कर देता है, बहुत स्मूथ उनका टेक्सचर कर देता है। आप देख सकते हो यहाँ पर मेरे बाल मुझे बहुत ही प्यारे लग रहे हैं और सूखने के बाद जब ये बिल्कुल ड्राई हो जाएंगे तो और भी ज़्यादा अच्छे लगने लगेंगे। अभी बीच बीच में से कुछ गीले बाल भी हैं, you can see यहाँ पर अभी बाल मेरे गीले ही हैं। तो जब ये प्रॉपरली ड्राई हो जाएंगे तो और भी प्यारे लगेंगे। और मेरे हेयर वैसे फ्रीजी इतने होते नहीं हैं और नेचुरली भी थोड़े स्ट्रेट ही है मेरे हेयर पर, लेकिन इस कंडीशनर को यूज़ करने के बाद I am really very happy with my hair and the results are really very amazing. So I suggest you, if you people want frizz free hair and you want to treat your hair fall and uh, any kind of the hair problems that you are having, so please go with this conditioner. Just take one egg, a castor oil and uh, almond oil, mix them together and apply them on your hair और उसको कम से कम आप 40 to 45 minutes के लिए छोड़ दीजिए, then wash. Okay, wash with your regular shampoo whichever you are using. तो बहुत ही प्यारे आपके बाल बन जाएंगे। Shampoo doesn't makes any difference. मैंने बहुत तरह के शैम्पू बदल बदल के देख लिया, it doesn't makes much difference to my hair. The only thing that makes difference is a natural remedies for the hair only. So this is all in today's vlog friends. So that's all. See you in another vlog soon, and please don't forget to subscribe to my channel. See you in my subscriber list, my viewers, and um, please like this video and share with your friends, and let me know in the comment section if you like this way of treating your hairs or not. And um, see you in another vlog soon. Bye bye, take care, and please don't forget to subscribe subscribe okay, subscribe my channel. <laughs> Fine, bye.